आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने Question की वोटो कीचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सिलीशन पाओ डाउनलोड नाओ Hello friends, question पूचा है How is yark adapted to live in cold regions? तो cold regions में रहने के लिए yark की तरह adapted होते हैं, cold region मतलब mountains खाज करके, mountains पे ये yark जो होते हैं, वो रहते हैं, और इनमें अगर देखा जाए तो broad pools होते हैं और ये allow करते हैं इन्हें travel करने में, across its habitat, without falling, क्योंकि वहाँ पे snow होता है, तो बिना गिरे ये अपने food source तक पहुच सकते हैं तो ये broad हूँ, ये important adaptation है, अब हमें पता है कि mountains या फिर cold region यहाँ पे जो temperature होता है, वो बहुत कम होता है, तो इनके body पे fur होता है, body fur और ये protect करता है, protects from cold temperature, क्योंकि ये है mammals और mammals अपने body का temperature ये environment के हिसाब से change नहीं कर पते हैं, दूसरी, large chest and lungs, इनमें large chest होता है, and lungs, क्योंकि देखिए, यहाँ पे ये mountains है, तो oxygen level कैसी होती है, कम होती है, oxygen level ये होती है, less, तो इसमें manage करने के लिए इनके पास large chest and lung होते हैं, और इनमें होते हैं poos and horns, poos and horns, तो ये क्या करेंगे, break करेंगे frozen grass को, ब्रेक, frozen, grass, and ground, तो इन्हें जहाँ भी food available होगा, तो frozen चीजों को इन्हें तोडने के लिए इनके पास foods and horns होते हैं, तो ये कुछ adaptations हैं, जो की याक में पाये जाएंगे, और cold region में adapt करने के लिए, survive करने के लिए, तो ये क्लासिक्स चीट्वेल से लेके, NEED IIT जेही means और advanced के लेवल तक, 10 मिलियन से जादा students का भर होसा, आज ही डाउनलोड करें डाउटने टाप, या WhatsApp कीजे अपने डाउट्स, आट 400 444 सूपर,